Kung Fu Panda के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे चारों पैंडा ने मिलकर चार योद्धाओं से एक मौका और मांगा था कि उन्हें वापस से अर्थ पे भेजा जाए ताकि वो लोगों की मदद कर सकें। और अब पो भी रूह की दुनिया से बाहर आ चुका था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर 11 की शुरुआत होती है, जहां पर हमें बताया जाता है कि कई हजार सालों पहले एक पवित्र कूप स्रोत हुआ करता था, जिसमें कूप को बचाते बचाते पत्थर में बदल जाते हैं और इन सभी की सोल रूह की दुनिया में पहुँच जाती है। यहाँ पत्थर में बदले हुए बच्चों को देखकर सारे पैंडास एक साथ जिंडाओ के ऊपर अटैक करने की कोशिश करते हैं। जीजू भी उनसे लड़ता है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता क्योंकि जिंडाओ वहाँ पे सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। यहाँ अब जब चारों पैंडास एक साथ चारों योद्धाओं के सामने खड़े थे तो चारों योद्धा कहते हैं कि हमें तो पहले ही पता था कि तुम लोगों के साथ में क्या होने वाला है। पैंडास कहते हैं कि आप ये बात हमें पहले नहीं बता सकते थे कि उस स्रोत को बचाते बचाते हम भी फ्रीज हो जाएंगे। हमें आखिर मौका चाहिए, अगर हम वहाँ नहीं रहेंगे तो वहाँ के लोग बेमौत मारे जाएंगे क्योंकि जिंडाओ किसी को नहीं छोड़ेगा। योद्धा कहते हैं कि अगर तुम्हें अर्थ पे जाना है तो वापस से एक हजार साल लगेंगे और उसके बाद में ही तुम वहाँ पे जा पाओगे। यहाँ पे बाकी सारे पैंडा मंदिर के अंदर ही थे और बच्चों की फ्रीज होने पे काफी ज्यादा सैड भी थे कि आखिर बच्चों ने सबकी जान बचाने के लिए इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया और खुद की जान तक दे दी। लेकिन मिस्टर ली पो को निराश नहीं होने देते और कहते हैं कि तुम हम सबके अंदर से मास्टर हो, अभी भी तुम अपनी होप नहीं छोड़ सकते हो, तुम्हें जिंडाओ को मारना ही होगा। तब वहाँ पे पो कहता है कि मेरे पास मेरी ऊर्जा नहीं है। तब वहाँ पे मिस्टर ली कहते हैं कि इसमें हम तुम्हारी मदद करेंगे, तुम आगे बढ़ते जाओ और हम सबको डायरेक्शन देते जाओ। अब यहाँ पे सारे पैंडा जीजू के अंडे के अंदर बैठ के ऊपर पैंडा विलेज तक जाने लगते हैं, लेकिन ऊपर जाते ही इन्हें जिंडाओ दिखता है जो कि पूरे विलेज को जला रहा था। यहाँ दूसरी तरफ पैंडा जैसे हाथ पे हाथ डाल के नहीं बैठ सकते थे, इसी कारण वो रूह की दुनिया से बाहर निकलने के लिए काफी सारी कोशिशें करते हैं। योद्धा बैठ के इन सारी चीजों को बस एंजॉय ही करते रहते हैं। तब पैंडा आके गुस्से में पूछते हैं कि आखिर यहाँ से बाहर निकलने का क्या रास्ता है। तभी योद्धा बताते हैं कि तुम एक बार मर चुके हो और अब तुम वापस यहाँ से कभी बाहर नहीं निकल सकते, यहाँ से बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है। यहाँ पे अब पैंडा विलेज के अंदर सभी जिंडाओ और उसकी टीम से लड़ने की कोशिश करते हैं। वो अपनी ऊर्जा इकट्ठी करता है और उसके बाद में जिंडाओ से फाइट करने की कोशिश करता है, उस पर लटकता भी है, लेकिन जिंडाओ पो को बहुत बुरी तरीके से मारता है। पो बार बार में गिरता है लेकिन फिर भी जिंडाओ से लड़ने के लिए खड़ा हो जाता है। अब पो को समझ में आता है कि वो जिंडाओ से नहीं जीत सकता है। तभी पो को काफी टाइम पुरानी कुंफू की एक ट्रिक याद आती है। गाइस, अगर आप सभी लोगों ने Kung Fu Panda Series देखी होगी तो उसकी मूवीज में आपको इस ट्रिक के बारे में अच्छे से पता होगा। पो अपनी एक फिंगर को पकड़ता है और उसके बाद पो जिंडाओ को अपने साथ लेके रूह की दुनिया में चला जाता है। इसका मतलब है कि पो ने जिंडाओ की जान के साथ साथ में अपनी जान भी दे दी। पो अब यहाँ पे जब रूह की दुनिया में पहुंचता है तो वहाँ उसे सबसे पहले योकाई मिलता है, जो कि उसे पकड़ के बहुत सुनाता है कि तुम मुझे छोड़ के चले गए, मैंने तो तुम्हें अपना दोस्त माना था। पो योकाई को समझाने की कोशिश करता है कि ये जिंडाओ है, लेकिन जिंडाओ भी बहुत स्मार्ट निकलता है और वो योकाई को कहता है कि मैंने तो तुम्हें कभी नहीं देखा। योकाई फिर आके पो को पकड़ लेता है और कहता है कि तुमने आखिर मुझे धोखा दिया। यहाँ दूसरी तरफ छोटे पैंडा रूह की दुनिया में ही थे।
और नूहाई वहाँ पे अकेली बैठ के रो रही थी। तब वहाँ पे ब्लू ड्रैगन आता है और उसे बात करता है। तो नूहाई पूछती है कि आखिर ये मेरे सामने क्या चीजें हैं? तो ब्लू ड्रैगन बताता है कि ये भी सोल है, अलग अलग तरह की सोल जो कि हर बार अलग शेप्स लेते हैं। ये जब बात कर रहे थे तभी वहाँ पे उछल के पो इनके पास में आके गिरता है। पो जब इन पैंडा से मिलता है तो बहुत खुश हो जाता है और ये बच्चे भी पो को देख के बहुत खुश थे। यहाँ पर अब जब पो आ चुका था तो योकाई भी उसके पीछे पीछे ही था। सभी यही वंडर कर रहे थे कि आखिर पो यहाँ पर कैसे पहुँचा। योकाई इस टाइम तक भी पो को बुरी तरीके से मार रहा था और साथ ही साथ ब्लू ड्रैगन और बाकी योद्धाओं को बताता है कि जिंडाओ भी इस टाइम रूह की दुनिया में पहुंच चुका है और योकाई फिर से बुरी तरीके से पो को मारने लगता है। और अब इसके बाद में फाइनली चारों पैंडा एक साथ में पहुंचते हैं और कहते हैं कि हमें बाकी बातें बाद में करनी चाहिए और जिंडाओ को हम पकड़ लेंगे, पहले हमें मास्टर पो की मदद करनी पड़ेगी। जिसके बाद चारों मिलके एक साथ योकाई को मारते हैं। यहाँ पे चारों योद्धा एक साथ देखते हैं कि कैसे ये चारों पैंडा एकदम स्ट्रॉन्ग बन चुके हैं और इन्हें जब ये पावर मिली है तो ये इसका अच्छे से ही यूज कर रहे हैं। चारों पैंडा मिलके योकाई को बहुत दूर फेंक देते हैं। अब जब पो यहाँ पे बच चुका था तो चारों पैंडा से मिलके वो बताता है कि जिंडाओ यही कहीं पे घूम रहा है और हमें उसे रोकना पड़ेगा। तब यहाँ पे पो को बनी धर्मा भी मिलता है। पो को बनी के लिए बहुत बुरा लगता है क्योंकि पो की जान बचाने के लिए ही बनी मारा गया था, लेकिन बनी बताता है कि वो तो यहाँ पे बहुत मजे कर रहा है। पो यहाँ पे बताता है कि मैं आखिर जिंडाओ से कैसे लड़ सकता हूँ, मेरे पास मेरी ऊर्जा नहीं है। तब यहाँ पे बनी कहता है कि ये रूह की दुनिया है, यहाँ पे तुम्हारी दुनिया के रूल्स नहीं चलते हैं, बल्कि यहाँ पे सारी चीजें पहले की जैसे ही रहती है जैसे कि इन्हें होनी चाहिए थी। और रही बात तुम्हारी ऊर्जा की, तो वो तुम्हारे अंदर हमेशा से ही मौजूद है। जिसके बाद वो अब खुद के ऊपर अच्छी तरीके से ध्यान लगाता है और देखते ही देखते वो भी एक ड्रैगन मास्टर में बदल जाता है। वो यहाँ पे अकेले ही जिंडाओ को मारने के लिए जाने वाला था। यहाँ पे पीछे से चारों पैंडा कहते हैं कि अरे हमें भी तो लेके जाइए। यहाँ पे ये चारों पैंडास चार योद्धाओं से कहते हैं कि आपको हमारी मदद करनी चाहिए। अब योद्धाओं से मदद मांगने के बाद में इन चारों पैंडा को सुनने के लिए यही मिलता है कि ये वक्त उनका है, इन चारों योद्धाओं का वक्त हजारों साल पहले ही जा चुका है। तब यहाँ पे नूहाई कहती है कि आप लोग जानते हैं कि हमारी ऊर्जा जिंडाओ ले चुका है, हमारे पास कोई ऊर्जा नहीं बची है। जिसके बाद में ये चारों योद्धा कहते हैं कि तुम्हारे पास ये आखिरी वक्त है, तुम पहले ही मर चुके हो, लेकिन इस बार अगर रूह की दुनिया में तुम मारे गए तो तुम्हारा नामो निशान मिट जाएगा, तो तुम्हें इस बार जीतना ही पड़ेगा। इन चारों पैंडास को दुनिया को बचाने के लिए वापस से अर्थ पे जाना ही था और इन चारों पैंडास को मौका देते हुए ये योद्धा अपनी सारी पावर जो भी बची कुची थी वो इन पैंडास को दे देते हैं, यानी कि इन योद्धाओं का वजूद इस रूह की दुनिया से भी चला जाता है। और इन चारों ने अपना सेक्रीफाइस इन पैंडास को देने के लिए किया था, यानी कि इन पैंडास के पास वापस ही अपनी ऊर्जा आ चुकी थी। और इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर थर्टीन की शुरुआत होती है, जहां पर ये चारों पैंडास ये सोचते हैं कि आखिर ये मास्टर पो और जिंडियाओ को ढूंढेंगे कैसे। तब नुहाई कहती है कि हम सबको पता है कि रूह की दुनिया में चीजें बदली हुई होती है, ये हमारी दुनिया से काफी डिफरेंट होती है, यानी कि ये चारों बच्चे अब उड़ के किसी भी चीज को ढूंढ सकते थे।
यहाँ पर पो अब जिंडाओ से फाइट कर रहा था, तभी ये बच्चे भी यहाँ पे पहुँच जाते हैं। जिंडाओ ने अपनी पावर से इस रूह की दुनिया में एक बड़ा सा छेद कर दिया था। पो यहाँ पे फिर से कहता है कि तुम चारों अपनी पावर्स इकट्ठी करो और उसके बाद मैं जिंडाओ पे अटैक करो, मैं इसका ध्यान भटकाता हूँ। ये चारों पैंडा एक साथ अपनी पावर्स इकट्ठी करते हैं और जिंडाओ के ऊपर अटैक करते हैं, लेकिन तभी जिंडाओ वहाँ से रास्ता देख के उस होल से बाहर निकल जाता है और असली दुनिया में पहुँच जाता है। तभी वहाँ पे मास्टर पो इन चारों पैंडा को कहते हैं कि जल्दी निकलो यहाँ से, नहीं तो हम हमेशा यहीं पे रह जाएंगे। और अब यहाँ पे जिंडाओ के साथ साथ में बाकी सारे पैंडा भी इसी दुनिया में पहुँच जाते हैं। जिंडाओ तो अभी भी ड्रैगन मास्टर ही बना हुआ था, लेकिन पो वापस से एक पैंडा में बदल चुका था। अब यहाँ पे पो और इन चारों पैंडा के साथ में पैंडा विलेज के सारे पैंडा मिलके इनकी मदद करते हैं और ये सभी एक साथ जिंडाओ के ऊपर अटैक करने लगते हैं। यहाँ पे अब जब फाइट नहीं रुक रही थी तो मैमे को एक आइडिया आता है और वो जेड को पकड़ लेती है और उसके बाद जिंडाओ को कहती है कि अगर तुमने ये सारी फाइट नहीं रोकी तो मैं जेड को मार दूंगी। सबको लगता है कि जिंडाओ जेड को बचा लेगा और सारी फाइट को रोक देगा, लेकिन तब जिंडाओ जेड के ऊपर ही अटैक कर देता है क्योंकि जिंडाओ को खुद के अलावा किसी से मतलब नहीं था। तब जिंडाओ इन सारे पैंडा को एक ऑफर देता है और कहता है कि आज से हजारों साल पहले पैंडास तब भी योद्धा हुआ करते थे और मैं तुम्हें अब भी वही बना सकता हूँ। तुम्हें खाने के लिए बहुत सारा खाना और बहुत सारे पैसे, तुम पूरी दुनिया पे राज कर सकते हो। इसके बदले में बस तुम्हें यही करना है कि इन चारों छोटे पैंडा को मेरे पास भेज देना है, जिसके बाद मैं तुम सभी को छोड़ दूंगा। लेकिन मिस्टर ली जो कि इस पैंडा विलेज के हेड थे, वो जिंडाओ के पास जाते हैं और उसे कहते हैं कि हम इन बच्चों को नहीं देंगे, ये बच्चे हमारा परिवार है और चाहे कुछ भी हो जाए तुम हमें मार भी क्यों ना दो, लेकिन हम तुम्हें यहाँ से जीत के जाने नहीं देंगे। अब इतने सारे कन्वर्सेशन के बाद फिर से फाइट स्टार्ट हो जाती है और जीजू को अब अटैक करने के लिए बोला जाता है। जीजू के अटैक करने के बाद काफी सारे पत्थर आके जिंडाओ के ऊपर गिरते हैं, जिसके बाद में सारे के सारे पैंडा एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं और उसके बाद अपनी पावर से एक साथ जिंडाओ के ऊपर अटैक करते हैं। मिस्टर पिंग भी अब यहाँ पे कलश लेके पहुंच चुके थे, लेकिन जेड की टीम अभी भी इन पैंडा से फाइट कर रही थी। सभी के बीच में फाइट होने लगती है इसी कलश को पकड़ने के लिए। आखिर में पो के पास में वो कलश पहुंच जाता है। चारों पैंडास एक साथ अपनी पावर का पूरा इस्तेमाल करते हैं। एक तरफ पो उस कलश को लेके खड़ा था, वहीं दूसरी तरफ सारे पैंडा ने मिलके जिंडाओ की सोल उसकी बॉडी से बाहर निकाल दी थी और वो सोल आके सीधा इस कलश में बंद हो जाती है। लेकिन तभी वहाँ पे जेड की टीम के कुछ सोल्जर आके पो से फाइट करने लगते हैं और वो कलश नीचे गिरने ही वाला था कि पो उसको लेने के लिए नीचे कूद जाता है, लेकिन फिर भी वो कलश हाथ नहीं आता। तब वहाँ पे जेड जंप लगाती है और जेड को पो उठा के बाहर ले आता है। तब जेड पूछती है कि आखिर तुम लोगों ने मेरी मदद क्यों की? तब सारे पैंडा कहते हैं कि हम आप जैसे नहीं हैं, हम सबकी मदद करना जानते हैं और आप हमारे पैंडा विलेज में जब तक चाहे तब तक रह सकती हैं। तब जेड कहती है कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी जिंडाओ के अंडर बिताई है, उसकी हमेशा मदद की है, लेकिन उसे कभी मेरी वैल्यू के बारे में पता नहीं चला। अब मुझे खुद देखना होगा कि मैं आखिर किस चीज में परफेक्ट हूँ और मैं आखिर आगे तक क्या काम कर सकती हूँ। अब टाइम था कि इस कलश को सही जगह पे रखने का, ताकि इसमें से रूह निकल के कभी बाहर ना आ सके। सारे पैंडा टेम्पल में पहुँचते हैं और अपनी ऊर्जा से पीच को वापस से ऊपर लाते हैं। पीच के अंदर नुहाई जाके उस कलश को रख देती है और वापस से पीच को हमेशा हमेशा के लिए बिल्कुल बंद जगह पे रख दिया जाता है, ताकि वापस से कोई भी उस पवित्र कूप स्रोत को ना छेड़े और उसमें से ऊर्जा बाहर ना निकाले। साथ ही साथ जिंडाओ भी यहाँ से निकल के कभी बाहर ना आ पाए। अब यहाँ पे जब सब कुछ ठीक हो चुका था तो टाइम था इन चारों बच्चों के अप्रिसिएशन का, जहाँ पे मिस्टर ली मिमी के साथ में चार ट्रॉफीज लाए थे और ये ट्रॉफीज चार योद्धाओं की थी। इन चारों बच्चों को यहाँ पे अप्रिशिएट किया जाता है कि इन्होंने इस पूरे पैंडा विलेज को बचा लिया है। यहाँ पे ये चारों पैंडा पो से पूछते हैं कि अब आखिर हम क्या करेंगे। जहाँ सीन शिफ्ट होता है योकाई पे, जो कि रूह की दुनिया में था और उसके सामने वही कलश रखा हुआ था। असल के अंदर इस कलश के अंदर जिंडाओ की सोल तो थी ही, साथ ही साथ में उस वल्चर की सोल भी थी और ये दोनों ही अंदर बैठ के बहुत लड़ने लगते हैं। ये सारी चीजें उगवे और बनी धर्मा एक साथ देख रहे थे। बनी यहाँ पे उगवे को कहता है कि मैंने बहुत बड़ी गलती करी थी जो उस टाइम पे ये काम पूरा नहीं किया। तब उगवे कहता है कि हर चीज का सही वक्त होता है और तुमने तुम्हारी गलती सुधार ली है, शायद अब सारी चीजें जल्द ही ठीक हो जाएंगी। और अब सीन शिफ्ट होता है इन बच्चों के ट्रेनिंग रूम में, जहाँ पर ग्रैंडमा आती है और मिस्टर ली भी आते हैं। साथ ही साथ इन चारों बच्चों के लिए बहुत सारे लेटर्स आए थे हर अलग अलग विलेज से, क्योंकि इन बच्चों के बारे में हर विलेज को पता चल चुका था कि ये बच्चे एक बड़े योद्धा हैं और ये हमारी जान जरूर बचाएंगे। इसी कारण इन चारों बच्चों के पास में अलग अलग काम आने लगते हैं। अब ये चारों बच्चे दुनिया के हर कोने में जाके अपने मिशन को पूरा करने में लगे थे। और इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है एक अलग से लिजार्ड पे, जो कि अंधेरे से केव के अंदर आगे बढ़ती है और एक डायमंड को एक रोबोट के अंदर रख देती है और इस डायमंड की पावर से वो रोबोट स्टार्ट हो जाता है। इसी के साथ गाइस ये शानदार सीजन यहीं पे खत्म होता है। तो आप सभी लोगों को ये सीजन कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से इसके सेकंड सीजन में। तब तक के लिए टाटा।